नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। Adhyayan Ganga के यूट्यूब मंच पर आप सभी का स्वागत और हार्दिक अभिनंदन। आज के वीडियो में बात करेंगे UP TGT PGT छात्रों के लिए बड़ी खुशखबरी और दो बड़ी भर्तियों के EXAM DATE जारी, 14 से 30 नवंबर और 1 से 5 दिसंबर को होगी परीक्षाएं। और UP TGT PGT की परीक्षा कब होगी ये पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। UP TGT PGT परीक्षा देखिएगा, UP TGT PGT को लेकर काफ़ी लंबे समय से समस्या देखने को मिल रही थी और क्योंकि 2022 में ही इसका विज्ञापन जारी हो गया था, लेकिन एक वर्ष से ज़्यादा समय बीतने के बाद भी इसकी परीक्षा नहीं हो पा रही थी। तो इसको लेकर अभ्यर्थी काफ़ी परेशान थे और केवल चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर आवेदकों की संख्या बहुत ज़्यादा होने की वजह से भी अभ्यर्थी परेशान थे कि आ, कुल आवेदक जो हैं वो लगभग तेरह लाख हैं और वैकेंसी केवल चार हज़ार एक सौ तिरसठ है। तो इसको लेकर अभ्यर्थियों ने कई बार धरना प्रदर्शन भी किया और हालांकि पहले माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग से ये भर्ती होगी ऐसा माना जा रहा था, लेकिन बाद में सरकार की तरफ से ये बताया गया नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर। और नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में क्या चल रहा है ये, ये भी आपको डिटेल से बताया जाएगा। लेकिन ये परीक्षा इतना लंबा समय हो गया, इसका मेन जो रीज़न रहा, एक तो ये रहा कि जो पुराना शिक्षा सेवा चयन आयोग था, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग, उसमें मेंबर्स नहीं थे, जिसकी वजह से ये परीक्षा नहीं हो पा रही थी। तो अभ्यर्थी काफ़ी हताश हो गए थे, काफ़ी निराश हो गए थे। उसके बाद में माननीय जो शिक्षा मंत्री जी हैं उन्होंने अपना जो एक बयान दिया था जिसमें सोलह हज़ार पद बताए थे माध्यमिक में रिक्त हैं। उसके बाद में अभ्यर्थियों ने काफ़ी प्रयास किया, काफ़ी प्रदर्शन वगैरह किया कि ये पद बढ़ने चाहिए, पोर्टल खुलना चाहिए और इसी वैकेंसी में ये पद जोड़े जाएं। और ये भी मांग की गई कि एक वर्ष से ज़्यादा का समय बीत चुका है, यदि परीक्षा अभी तक नहीं हो पाई है तो कम से कम पोर्टल तो खोला जाए और पदों की संख्या बढ़ाई जाए। और जो सोलह हज़ार पद जो माननीय शिक्षा मंत्री जी ने बताए हैं, माध्यमिक शिक्षा मंत्री गुलाबो देवी जी ने जो पद बताए हैं उनको जोड़ा जाए। हालांकि उनसे भी छात्रों की मुलाकात हुई और उन, उन्होंने आश्वासन भी दिया कि ये पद जोड़े जाएंगे और जैसे ही नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन होगा उसके बाद में कार्य तेज़ी से इसके ऊपर किया जाएगा। तो देखिएगा, अब जान लेते हैं कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में अब क्या चल रहा है, कब तक ये परीक्षा आपकी हो जाएगी, UP TGT PGT की परीक्षा आपकी कब देखने को मिलेगी।
कितना समय बचा है आपकी तैयारी में और कितने घंटे अब आप मेहनत करेंगे जिससे कि आप पा सकते हैं चयन, क्योंकि अब समय बहुत कम बचा है, तैयारी आपको ज़्यादा करनी होगी। और जो निरंतर तैयारी कर रहे हैं उन अभ्यर्थियों के लिए तो आसान होगा, लेकिन जो बीच बीच में तैयारी छोड़ देते हैं या इतना लंबा समय देखकर कि एक वर्ष से ज़्यादा का समय हो गया और हताश होकर तैयारी आपने छोड़ दी, और यदि तीन चार महीने आपने ऐसे ही तैयारी छोड़ दी तो उसके बाद में आप देखोगे आकलन करके तो आप फिर जीरो पे आ जाएंगे। तो इस बात का विशेष ध्यान रखना है, निरंतरता बना के रखनी है, कंटिन्यू कंटिन्यू आपको करना है और डेली अध्ययन आपको ज़रूर करना है। तो यदि आप चाहते हैं कि आप सफल हो, आपका चयन हो, तो ये सफलता की सबसे बड़ी कुंजी भी है कि आपको निरंतरता बनाकर रखनी होगी, डेली आपको अध्ययन करना होगा, फालतू का समय आपको व्यर्थ खराब नहीं, व्यर्थ नहीं जाने देना होगा। तो इन बातों का आपको विशेष ध्यान रखना है। लेकिन नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर जैसे ही माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा घोषणा की गई थी, उसके बाद में कुछ दिनों तक इसके बारे में कोई जानकारी नहीं मिली, लेकिन कुछ दिनों से हलचल तेज है और लगभग पिछले 20 से 25 दिन से लगातार खबरें सामने आ रही है नए शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर। और अभी क्योंकि TGT PGT और इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर की एक परीक्षा है जिसको लेकर अभ्यर्थी कोर्ट चले गए थे, क्योंकि कोर्ट के द्वारा माध्यम से पूछा गया सरकार से कि ये भर्तियां क्यों नहीं कराई जा रही, यदि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग से ये भर्ती नहीं कराई जा रही है तो पुराने शिक्षा सेवा चयन आयोग से ही ये भर्ती कराई जाए, क्योंकि नए नया शिक्षा सेवा चयन आयोग तो अभी अस्तित्व में भी नहीं आया है, और यदि नया शिक्षा सेवा चयन आयोग अभी नहीं बना है तो पुराने आयोग से भर्तियां क्यों नहीं कराई जा रही। तो अभी जुलाई में इसकी हियरिंग होगी और उससे पहले पहले ये समाचार पत्रों में भी कई जगह पर आया, प्रकाशित हुआ कि अब जुलाई के स्टार्टिंग में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो सकता है, जिसकी प्रबल संभावना है, ज़्यादा संभावना है। तो ये मानकर चलिएगा आप कि जून के लास्ट में और जुलाई के फर्स्ट वीक में नए शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो जाएगा, और यदि गठन हो जाता है तो उसके बाद में फिर ज़्यादा समय आपको नहीं मिलेगा, तेज़ी से काम आपको देखने को मिलेगा। क्योंकि जैसे TGT PGT shikshak bharti है या इसके अलावा जो असिस्टेंट प्रोफेसर शिक्षक भर्ती है, इसमें आवेदन लिए जा चुके हैं, फॉर्म भरे जा चुके हैं, केवल परीक्षा कराई जानी बाकी है। तो इसमें ज़्यादा समय अब नहीं लगेगा, क्योंकि अगर नए सिरे से कोई भर्ती निकालनी होती है उसके लिए पहले अधियाचन मांगे जाते हैं, फिर अधियाचन में समय लगता है, उसके बाद में फिर उस पर विज्ञापन जारी होता है। विज्ञापन जारी होने के बाद में फिर आवेदन होते हैं, उसके बाद में फिर कभी जाकर परीक्षा होती है लंबे समय के बाद। तो वो प्रक्रिया काफ़ी लंबी होती है और उससे पहले भी जो प्रक्रिया होती है, पहले शासनादेश जारी होता है, शासन की तरफ से फिर निर्देशित किया जाता है आयोग को, पत्र भेजा जाता है, उसके बाद में विज्ञापन जारी होते हैं। लेकिन इसमें वो सारी प्रक्रियाएं कंप्लीट हो चुकी हैं, इसमें केवल परीक्षा होनी बाकी है, चाहे वो TGT PGT की भर्ती हो या इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती हो, इन दोनों में केवल एग्ज़ाम होना ही बाकी है। तो अब ये जो ज़्यादा संभावना है कि कब तक ये एग्ज़ाम संपन्न हो जाएगा, तो देखिएगा यदि जुलाई के फर्स्ट वीक में नई शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो जाता है तो उसके बाद में आप मानकर चलिएगा पूरा जुलाई का जुलाई का महीना, इसके अलावा अगस्त का महीना और सितंबर में आपकी परीक्षा देखने को मिल सकती है, जिसकी ज़्यादा संभावना है। तो सितंबर में ये आपकी परीक्षा होगी, इस बात को आप विशेष ध्यान रखिएगा। और अभी ये भी बात करेंगे कि दो बड़ी भर्तियों की जो EXAM DATE जारी हो चुकी है उसको भी आप ज़रूर देखिएगा, जिसमें 14 से 30 नवंबर और 1 से 5 दिसंबर को ये परीक्षाएं आयोजित कराई जाएगी। तो देखते हैं वो कौन सी भर्तियां हैं। तो देखिएगा, दो बड़ी भर्तियों के EXAM DATE जारी कर दिए गए हैं, जिसमें पहले आप देखेंगे constable executive male and female in Delhi police examination 2023। तो देखिएगा 2023 में संपन्न होने वाली परीक्षा, ये Delhi Police में जो कांस्टेबल की जो वैकेंसी है उसकी परीक्षा की डेट जारी कर दी गई है और जो परीक्षाएं आयोजित होंगी वो 14, 15, 20, 21, 22, 23, 28, 29 और 30 नवंबर को 2023 में। इसके अलावा 1, 4, 5 दिसंबर 2023 को ये परीक्षाएं आयोजित होगी। तो ये तमाम डेट दी गई है जिनमें ये परीक्षा का आयोजन होगा, क्योंकि बड़ी परीक्षा होती है और ये कांस्टेबल Delhi Police की ये परीक्षा होगी। इसके अलावा जो सेकंड नंबर पे जो परीक्षा दी गई है एमटीएस सिविलियन, तो इन in Delhi police examination 2023, ये दोनों ही जो डेट जारी हुई है Delhi Police को लेकर हुई है। एक जो पहली है वो कांस्टेबल के लिए है, मेल और फीमेल दोनों तरह के कैंडिडेट, और जो दूसरी है वो एमटीएस सिविलियन के पदों पर जो भर्ती होगी Delhi Police के अंदर, उसकी जो डेट रहेगी वो 6, 7, 8, 12, 13, 15, 16, 19 फरवरी 2024 को ये परीक्षा आयोजित होगी। तो ये EXAM DATE जारी कर दी गई है। आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो आपको कैसा लगा? यदि अच्छा लगा तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे कि लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।